So, Hello Everyone, अर्मादेव, राधी, राधे, गाईस, कैसे आप सब लोग आई हो, पाप सब लोग अच्छे होगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे, So, guys, आज मैं आपकी लिए लिए लिखर आगे हूँ, Who is your destined partner, कौन है वो person, जो आपकी किस्मत में लिखे होगे, आपकी true love कौन हो सकते हैं, Okay, destined partner वही हो सकते हैं, जो आपके true love होगे, Okay, So, यहाँ पी है, guys, wisdom card, first pile है, wisdom card की, and also अगर आपकी date of birth है, 1 से लेकि 15 के बीश में, तो आपके लिए first pile है, easily आप लोग पे कर सकते हो, यहाँ आप इसे मीच को देख सकते हो, कि universe है, यहाँ पे आप लोग हो, earth है, ठीक है, mother earth, gaya है, यहाँ पे, So, यहाँ पे second pile है, guys, soulmate card, and also अगर आपकी date of birth है, 16 से लेकि 31 के मीच में, तो start कर लेते हैं, आपकी reading को, who is your destined partner, कौन है, आपकी किस्मत के साथ ही, okay, जो भी आपकी किस्मत में लिखे हुए है, जिन से मिलना आपका लिखा हुआ है, okay, so, also guys, अगर आप new हो चाहाना पे, तो subscribe कर लेजे, चैनल को, bell icon को दबा देना, all पे sit कर देना, okay, so that आने वाले सभी notifications, आपको मिलते रहें, and guys, अगर आप लोग परसनर रीडिंग करवाना चाहते हो, आप मुझे DM कर सकते हैं, Instagram पे, link description में है, timestamp के just उपर होगा, या फिव बाउट section से भी आप लोग देख सकते हो, okay, so, also, अगर आपको जोईन करना है, चानल आप कर सकते हो, home page पे subscribe बटन के पास होगा, okay, join button, so, आप वहाँ से click कर सकते हो, join button पे, अपने पर्स के accordingly पर्स चीज कर सकते हो, okay, so, guys, आपकी reading को first file से, okay, जिनोंने भी wisdom card को pick किया है, या 1 से लेके 15 तक, उनके date of birth आती है, so, first file, अगर आप लोगों ने wisdom card को pick किया था, यहाँ फिर आपकी जनम तारीक, मतलब आपकी date of birth, एक से लेके 15 के बीच में आती है, तो देख लेते हैं, आपकी शादी किन से होने वाली है, आपकी destined partner कौन है, आपकी true love कौन है, जिन से मिलना आपका पक्का है, इस lifetime में, so, यहाँ पी है wisdom, सबसे पहला card guys, wisdom का है, यहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा है, mother earth gaia, and like होता न, universe आपको मिलवाने की, साजिश कर रहे हैं, ठीक है, मतलब आप easily नहीं मिलने वाले हो, अपने destined partner से, ऐसा हो सकता है, कि आप online भी मिल जाओ, क्योंकि यहाँ पर earth दिख रही है, तो of course, online आप लोग मिल सकते हो, किसी भी app के थूँ, चाहिए Instagram है, WhatsApp है, जो भी है, ठीक है Twitter, जहाँ से भी हो, आप लोग ऐसे मिल सकते, अपने destined partner से, अपने true love से, ओके, तो also यहाँ पर universe, आपके लिए pray कर देख देख रही है, I think so, कि आप universe के बच्चे, of course, अभी लोग है, हमारे पिता जी है, universe, ओके, परम, पिता, परमात्मा, ठीक है, तो यहाँ पर वही चीज है, कि universe आपको, कहते हुए दिख रहे कि, यही person है आपके, और यहाँ पर यह भी दिख रहे कि, यह person बहुत famous भी होने वाले है, और यह भी दिख रहे कि, यह person बहुत जादा nature lover है, ओके, nature में रहना इनको पसंद है, यह भी दिख रहे है मुझे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर गृंद रही है, इनका heart chakra open होता हुआ दिख रहे है, यह तो आपकी जाने के बाद, यह बहुत जाद दिल के बड़े नहीं होते हैं, जिल से बड़े हैं, हर एक काम में, प्यार से बात करना हर किसी से, ओके, यहाँ से देख लेते हैं, क्यार है आपके लिए, वो इस योर डेस्टेंट पार्टनर, कौन है वो परसन, ओके, ओके, फुर्स कार्ड गाईस, हाई प्रेस्ट्रस क्या है आपके लिए, हाई प्रेस्ट्रस, से किनिस फूल, गाईस, दोनों ही मेजर काना है आपके लिए, सं कारड, वो गाईस, कौन है ये परसन, चार कारड, ओमाइग गाईस, दोनों ही, चारो ही, चारो कार्ड ही, बहुत बेस्ट कार्ड हैं, और अलसो, मेजर काना है यहां पर, Six of Wands Marriage card आ चुक है यहाँ पी Mother of Swords means Queen of Swords का card है यही Queen of Swords की energies है यहाँ पी Moon card है guys Oh my God Five major card आ आ चुक है यहाँ पी And last card ही यहाँ पी आपके लिए Devil OMG guys six major First reading है यही जिसमें छे major आ आ चुक है और तीन यहाँ पी normal cards है bottom of the deck मिलाकर ओके यहाँ पी है Mother of Swords Six of Wands Moon, Devil, Sun Star card, Fool card High Priestess, Middle Nergies क्या है आप लोग की जिसवी Two of Pentacles so guys जिस पी person के साथ आपकी marriage होगी वो person थोड़े से busy रहने वाले person है Okay busy रहने वाले होगे वो उनके पास बहुत ज़रा work हो सकता है Work load उनके उपर हो सकता है And equal given take चाहेंगे आपसे Okay in your life Equal given take उनको चाही होगा Okay यहाँ पर juggling भी कर सकते हैं इस रिष्टे को लेकर starting में वो Okay कि इस से शादी की जाही है नहीं ठीक है यह मेरे true love है या नहीं ऐसा उनके mind में दिख रहा है And high priestess है यहाँ पर So high priestess guys आपको दिखा रही है Secrecy यहाँ पर दिख रही होके Secrets यहाँ पर दिख रही है थोड़े से Yes आप लोग या आपके person secrets रखते हो दिख रही है starting में मैंने आपको कहा शाहीद आप लोग online मिले हो सकते हो अगर नहीं तो guys यह जो भी person है बहुत major energies दिख रही है हीली एडिया जाला अच्छे लगते हो लाइक उनको पहाडों में घूमना फेदना बहुत अच्छा लगता होगा यह ऐसे हो सकते हैं माचल से यह जम्मु कश्मीर जहां पर हीली स्टेशन है ठीक है वहाँ से हो सकते हैं यह person ओके मुझे O.T. भी सुन रहा है O.T. वहाँ से हो सकते हैं आप देख लेना O.T. कहाँ पी है sun card है star card है यहाँ पे so of course बहुत famous personality दिख रहे हैं authoritative person जहाँ पे दिख रहे हैं आपके जो भी यह destined partner है बहुत खुश रहने वाले person है यह joyful nature की हैं true love भी होंगे और यह भी करेंगे और आप भी and also guys यह person यहाँ की authority position पे मुझे दिख रहे है sun card happiness दिख रहे है खुश बांटने वाले भी और खुश रहने वाले भी यह person दिख रहे है अगर इनको attention भी होगी यह उसमें भी खुशी ढून देंगे कि yes इसमें क्या खुशी मैं ढून सकता है या ढून सकती हूं कि बहुत positive nature के रहने वाले हैं यह person six of wands guys marriage का card है okay victory का भी card है अगर आप लोग love marriage करना चाहते हो आपने family वालों को easily मना सकते हो यहाँ पर यह भी chances है and यह भी हो सकते है कि आपकी life में आपको victory मिले किसी ना किसी place में आपके work में आपकी career में okay so यह दिख रहे है कि आपको victory मिले इस person से जब भी आप मिलोगी उसके बाद and आप लोग strong position दिख रहे है guys आपकी swords के energy है तो आप mentally बहुत strong दिख रहे हो हर एक चीज में आगे दिख रहे हो mentally okay moon and also devil wow guys moon यहाँ पर आपको बता रहे है कि आप थोड़े से unstable भी दिख रहे हो कहीं न कहीं ठीक है unstable like आपको लग रहे है कि stable energies में हो पर यहाँ पर stable energies नहीं and devil card guys sensual energies को भी show करता है बहुत ज़र sexual attraction भी यहाँ पर दिख रही है ठीक है आप दोनों के बीच में एक दुसरे के towards and moon है तो यहाँ पर options भी दिख रहे हैं आपके सामने okay options आपके पास हो सकती है किस न किसी way में चाहे वो रिष्टों में है चाहे कुछ पी आप से कुछ ना कुछ अगर hidden है तो वो आपके सामनी आ जाएगा because यहाँ पर moon and sun दोनों ही एक दुसरे के नीचे उपर नीचे आए है so आप लोग destined हो guys मलने के लिए क्यों कि यहाँ पर sun and moon दोनों ही आ चुके हैं okay so यहाँ से देख लेते हैं guys and also cancer and Capricorn okay यह signs आपके लिए important होते है Aries, Leo, Sagittarius and Gemini Libre Aquarius आपके लिए important signs रहने वाले है also guys यहाँ पर यह भी show कर रहे कि आप लोग यहाँ थो आपके ग्रहा ऐसे-ऐसे मलब कार्ट्स बैठे होगा बेखे हुए कुछ ग्रह, कुछ Leo में बेखे हूँ, कुछ Capricorn में बेखे हुए कुछ Cancer या करक राशी में बेखे हूँ और आप यहां पर यह भी दिख रहे हैं कि आप एरिस में भी आपके कुछ न कुछ ग्रह बेखे हो सकते हैं रहे आपके सने हो सकते हैं यहां पर आपके पूसन के हो सकते हो कि अब्चेकल्स एड चेलेंजज एसलिए हैं यहां पर फ्याइव पेंटीकल्स वोड़ कार्ट सो यहां पी है foundation and achievements rejoice and celebration last one is guys firm foundation, bottom of the deck discontent and boredom सो यहां पी है ऐसा दिखते है कि आप अभी तो इस रिष्टे में कुछ भी नहीं देख पा रहे हो आप bored feel कर रहे हो, आपको लग रहे है कि आप बिल्कुल भी, बिल्कुल ही अकेले हो गए हो, कोई भी आपकी साथ नहीं है, बट यहां पे कुछ obstacles तो आनी ही होती है अगर आप ऐसे person से मिलने वाले हो जहां पे major energies आई है major आई हैं, जाना वहां पे guys major energies ही रहने वाली हैं, हर एक reason में आपके चाहिए career हो चाहिए वो job है, आपके कुछ भी है ठीक है, so आपके life हे major energies रहेंगे, इस person के मिलने से पहले, okay and also, यहां पे यह person उस side जाने की कोशिश कर रहे है तो आप अलग different caste आपके चाहिए जाने की हो सकते हो guys, okay pentacles wise, यहां पे कुछ issues मुझे यहां पे show हो रहे हैं, कि यहां पे pentacles yellow energy pentacles की भी energy है, यहां पे यहां पे यह भी हो सकते है, कोई कुछना कुछ तो है, यहां पे जैसे जुगनू है, ठीक है, यह भी हो सकता है universe है, यहां पे आपके लिए तो of course, universe आपका साथ देते हो, दिख रहे हैं, जैसा आप चाह रहे हो, वैसा ही आपके साथ होता हुआ दिखेगा, okay, long distance मैंने जिसे बोला, यह person आपके साथ long distance ही हो सकते है foundation and achievements यहां आपको show कर रहे हैं, कि आपकी family life बहुत अच्छी रहेगी, family wise आप बहुत अच्छे रहने वाले हो, अपने person के साथ okay, आप बहुत celebrations करने वाली family में जाने वाले हो, celebrate करेंगे आपके person बहुत ज़द आपके साथ आप firm foundation create करने वाले हो, okay, firm foundation means strong base एक दूसरे के साथ create करना होगी, आप दोनों एक दूसरे के साथ strongly या तो feel करोगी, आप strong bond feel करने वाले हो, यहाँ guys strong base बनाते होई दिख रहे हो, कि यहाँ आगे जाकर life में कभी कोई और issue ना आए okay, so यहाँ से देख लेते हैं guys आपके लिए क्या advice है यहाँ के आपके लिए क्या advice है आपके spirit guides के तरफ से क्या advice है आपके आपकी शादी के लिए, so guys बहुत सारे faces and cycles के through गुजरना पड़ेगा आपको marriage के before, okay, मतलब शादी से पहले there is a beginning within every ending, illusions are revealed and released, so of course guys अगर कुछ end होगा तो उसके बाद new beginnings तो लिखी हुई है, so जो भी illusions है guys, वो reveal की जाएंगी, आपके सामने and release की जाएंगी, okay Mother Mary है guys, यहाँ पे of course love and peace का message है आपके लिए, love and peace के ओपर focus करिए let go of the need to be right guys, I don't know why but yes मुझे दो चीजे मुझे confusion है कि यह क्या चीज थी, एक तो हम telephone करते थे थे न, पुराने time में जो घर पे होता था, जिसमें number ऐसे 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 घुमाते थे, ठीक है so वो यहाँ पे golden color का मुझे दिखाया, ठीक है, I hope मुझे ऐसा लग रहा है कि यह जो person है थोड़े से traditional family से होने वाले है, ठीक है, rich family सकते हैं, उनके शौंक ऐसे हो सकते हैं, कि यह सब चीजे रखी जाएं हमारे घर पे, okay so, of course let go of the need to be right choose, please, mother healing is possible at this time, अगर आपके ममा से नहीं बन रही या ममा तादा बन चुकी हैं so, उनकी healing possible at this time okay, so, आपको कहा जरे अपने आपको सही मठ है रहो जो हो रहा है, वैसे चलने दो शान्ती को चूज करो कि relax रो, relax feel करो अपने ancestors से help मांगो कि आपके ancestors आपकी help कर सकते हैं and magic manifesting isis goddesses हैं, ठीक है your dreams, visions and goals are becoming reality stay focused, so guys focus रखोगे किसी situation पे उपर, तो of course आपको magics आपके जो हैं वो manifest होते हुए दिखेंगे आपको dreams जो हैं, goals जो हैं visions जो हैं, वो guys reality बनते हुए दिखेंगे आपको brigade inner strength, move back to wholeness, recognize that you have the power, recognize करो guys that आपके पास powers हैं, okay, आपके बास inner strength है अपने लिए, ये बहुत बड़ी power होती है, अगर आपको कुई काम करना है अगर आपके अंदर inner strength नहीं है, आप कुछ करना ही नहीं चाहते हो, कि आपने सोच ले कुछ नहीं करना तो guys आपको कहा ज़रे अपने दल में आग जलाए, पैशन भरी अपने अंदर हो किसी काम को करने के लिए सो यहां पे Lord Buddha, bottom of the deck Master Buddha, सो guys यह जो भी person है, यह Buddha, यह को बहुत मानने वाले हो सकते हैं यहां पे इन्होंने इनके बहुत सचड़ी किया है आपके awareness increase होते होगे दिख लिए जब भी आप इस person से मिलोगे, अपनी marriage के towards यहां पे trust यह inner voice, वो आपको trust कतना पड़ेगा अपनी inner voice की उपर अगर इस situation के through जाना है यहां पे advice देख लेते हैं आपके लिए क्या है क्या advice है आपके लिए यहां से देख लेते हैं क्या advice है आपके लिए Scorpio sign आपके लिए important हुसते it's time to release negativity अगर अगर आप बहुत negative हो रखें नो guys तो यह time है आपके लिए release होने के लिए negativity को ब्रिश्चिक राशी आपके लिए important हुसते conclusions are within reach so आपकी जो conclusions है वो आपको मिलते हुए दिखेंगे क्योंके आपके लिए message है conclusions आपकी life में मिलते हुए दिख रहे हैं राशी और आपका जहां पी आपका रहा हुए न वो राशी आपके लिए important हो सकती है so आपको कहा जाए your dreams needs a practical plan आपकी जो भी चाहे हैं आपके जो सुपने हैं उनको practical plan की ज़रुरत है step out of your comfort zone आपको अपने comfort zone से बहार निकलना होगा उसके लिए अगर आपको अपने practical plans के ओपर work करना है अपने dreams को practical plan your dreams needs a practical अगर आपके dreams को practical plan की जुरुरत है तो वह आप लोग करते हुए दिख रहे हो की so bottom of the deck believe in the impossible bloom is here so believe करो guys यह person के सथ आपकी marriage हो जाएगी यह destined partner है आपकी impossible में believe करो आपके लिए message है okay so of course कुछ लोग possible में भी comment करने लग जाते हैं ठीक है so आपको possible में interest लेना है impossible में ही guys ठीक है आप लोग personal reading book करना चाहते हो तो आप मुझे DM कर देना हो के Instagram पर link description में है time stamps के just उपर अभी के लितने guys हरमादेव रादे रादे God bless you all bye so hello everyone हरमादेव रादे रादे कैसे हो आप सब लोग second pile अगर आपकी date of birth exchange से लेके 31 के बीच में आती है यह फिर आपने soulmate card को pick किया है तो देख लेते हैं who is your destined partner कौन है आपके true love okay so यहाँ पर soulmate है guys तो सबसे पहली बात तो आपके soulmate होने वाले हैं जो भी यह person है आप second guys इनके सथ आपके telepathically relationship रहने वाला है like आप जो सोचोगे वो वैसा ही सोचने वाले हैं like ऐसा हो सकता है कि अगर आप अपने mind से कुछना कुछ सोचा है और उनको message भेच दिया है आपने okay so intuitively उनकी तरफ भी वो message जाता हुआ दिख रहा है इसको कहते है telepathically relationship okay so like जो आप सोच रहे हों वही वो सोच रहे होंगे okay तो यहाँ पी है guys seven of wands यह जो आप सोच रहे हो okay seven of wands यहां पर है first card यहां पर word card okay okay moon card है guys यहां पर first file तो guys अपने ज्यादा अच्छी है अगर आपको वह भी देखनी होगी तो आप देख सकते हो कि अपने accordingly अगर आपके पास time होगा या आपका मन है first file देखने का okay आपके date of birth उस file में आती हो और आपको लगता है कि मेरे लिए यह energies लिखी हुई है okay तो आप उसके accordingly देख सकते हो सो यहां पर moon card है star card again wow moon and star card first file में भी आये थे guys तो ace of swords okay 10 of cups nice wow ace of cups amazing wow guys यहां पर भी बहुत अच्छी energies है guys soulmate की energies of course हो गई यहां पर है seven of pentacles okay so bottom of the deck guys यहां पर है आपके लिए hero friend card के भी major रखाना की energies है middle energies guys lovers oh my god one two three four five so guys five major रखाना है यहां पर middle and आपके लिए bottom की energies दोनों ही major रखाना आई हैं यहां पर lovers and the hero friend card यहां पर जहां तक मुझे chances दख रहे हैं यहां पर आपके person teacher हो सकते हैं जो भी यह person है बहुत hard working है बट इन्होंने बहुत hard work किया है बट इतना इनको जैसे तनक के 100% hard work किया बट इनको profit इनको प्रॉफिट नहीं मिल पा रहे हैं उस तरह से इनको पैसा नहीं कर पा रहे हैं seven of wands fully strength के साथ खड़े हैं love marriage के chances जहां पर जाता है love कम range भी हो सकती है अपने family वालों को मना कर ओके so कौन है आपके destined partner कौन आपका true love हो सकते हैं word card है guys यहां पर तो of course आपकी life में long distance भी दिख रहे हैं यहां पर इस भी person से आपकी marriage होने वाली है यहां जो भी आपके distant partner है वो आपसे long distance में होंगे okay hierophant है आपके इनके साथ marriage के chances हैं okay यह teacher हो सकते हैं आपके person and lovers guys बोलने में बहुत अच्छे and also compatibility आपकी दोनों की ही बहुत अच्छी रहने वाली है stable life होने वाली है stable relationship रहने वाला है यह आपके लिए Taurus Gemini Scorpio also moon means cancer sign and Aquarius यह राशियों आपके लिए important हो सकते हैं okay Leo भी important होसते है because word card में सभी के सभी signs आचाते हैं बट जो major गाना है वह आपके लिए important हो सकते हैं like Taurus Cancer Leo and also guys Scorpio Sagittarius and Capricorn okay important signs आपके लिए हो सकते हैं Aquarius भी हो सकता है so of course communication यहां पर बहुत important है इस रिष्टे को अगर आगे तक लेकर जाना है communicate करिए clearly okay communication के बिना ही आपकी life में जो भी उतल फुतल होते हैं communication की वजह से होते हैं कि क्या आप लोग easily communicate नहीं कर पाते हो ठीक है किसी से भी 10 of cups family को भी show करता है family love show करते है आपकी family बहुत ज़रा आपको love देने वाले यह जो भी person है यह बहुत ज़रा family person हो सकते हैं okay इनके सथ बहुत अच्छे से आप completely clearly आप लोग communicate कर पाऊगी okay and आपके साथ यह family बनाने का भी सोचेंगे because destined partner guys marriage partner भी होता है okay हो सकता है so of course आपके इनसे marriage के भी chances बहुत ज़रा high है and of course seven of pentacles and ace of cups है so new love के chances जहां पे ज़्यादा है आपकी life में यह new person आएंगे आपकी life में जो भी आपके past में हुआ है उसको आप भोल जाओगे newly अपनी life को start करोगे okay अपनी life में कैसे आपको क्या करना है वो आप लोग अगीर आगे बढ़ोगे सोचोगे okay आपके लिए 10 number important होसता है 7 number important होसता है seven seven आपको बहुत दिखता हो seven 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 okay so आपके लिए messages है कि आपके लिए यह person आने वाले हैं long distance से हैं बहुत साथी चीज़े secret रखेंगे पहले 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 इस देख लेते हैं यहां से क्या आ रहे हैं आपके लिए positive movement forward यह person guys famous personality रहने वाले हैं okay famous होने वाले हैं यह person कुछ चीज़े आपसे हाइड रखेंगे starting में okay but yes after some time आपके सामने सब चीज़े रख देंगे because आपके लिए इनका प्यार बहुत overflow होने वाला है movement choices and decisions sacrifice okay so यहां पे है balance okay and last है guys यहां पे आपके लिए light card यहां पे है guys आपके लिए sun card की energies okay bottom of the deck transformation का card है यहां पे so guys transformation card आपको यही show कर रहा है कि आपकी life में change आता हुआ दिख रहा है okay after meeting with your destined partner okay so of course 13 number आपके लिए important होसता है 8 number हो सकता है 12 11 3 19 1 10 2 okay numbers आपके लिए important हो सकते हैं guys आपके birth month हो सकते हैं आपकी birth date हो सकते है so change guys आपकी life में आता हुआ यहां फिर इस time आप इस तारिकों में आप मिल सकते हो अपने destined partner को के पर आप इतना कहां याद रख पाओगे I know so यहां पी है guys positive movement forward so आपकी life में जो भी आपके destined partner है इसके साथ guys आप कहीं न कहीं like मुझे ऐसा लग रहे है कि आप foreign कहीं न कहीं चले जाओगे foreign country जा सकते हो आप इनके साथ okay travel कर रहे हो guys आप कहीं न कहीं okay travel blogger भी हो सकते हैं यह person के traveling प्रसंद हो सकते हैं इनको यहां फिर guys ship वगएरा में इनकी job हो सकते हैं यह भी है and sacrifice guys आपके जो distant partner हैं आपके जो true love हैं यह आपको आपके लिए कुछ न मुझे ऐसा लग रहे है कि अगर आपको marriage तक जाना है इस रश्टे में तो of course आपको sacrifice भी करने पड़ सकते हैं यहां फिर इन्होंने बहुत सारे अपनी life में sacrifices किये हैं past में बहुत सारी चीज़े इन्होंने अपनी life में सहर चुके हैं यह person ओके चाहे girl है चाहे boy है so of course यह girl जैसे उपर हाथ करके universe प्रे कर रही है कि इसकी life में सब अच्छा हो जाए सब कुछ इसको मिल जाए जो भी है चाहते है so rainbow की energies इसके उपर आते हुए दिख रहे हैं of course खुश्यां है इसकी life में happiness इसकी life में universe भेशते हुए दिख रहे हैं so यहाँ पी है guys movement choices and decisions आपकी life में आते हुए दिख रहे हैं बहुत सरी choices आपको मिल सकते हैं in the near future आपकी अगर आप marriage के लिए देख रहे हैं इस person के साथ उसके अलावा आपके पास बहुत सारी options हो सकती है आपको बहुत सारी decisions लेने पढ़ सकते हैं guys आपकी life में okay and balance की energies हैं य आपको अपनी energies में यह person बहुत जरा balanced energies में रहना पसंद करते हैं लेकिन को हर एक काम time पे करना पसंद है okay हर एक situation में को time time बहुत important इनके लिए हो सकता है ठीक है time गवाते नहीं चाहे girl है चाहे boy है बहुत ज़रा time management इनकी बहुत अच्छी है okay हर एक काम के लिए light है बहुत ज energies में है यह person बहुत ज़रा मतलब बहुत अच्छी energies यहाँ पर इनकी दिख रहे है sun card है बहुत jolly nature हो सकता है इनका jolly nature के हो सकते है खुश रहना मलब खुश रहते हैं लोग अपने पास वालों को भी अपने साथ वालों को भी happy रखते हैं यह person के so guys यह जैसे यह भी girl universe ही कु इच्वास रखने वाले हैं so यहाँ प्यक काली मावाओ second pile facing fear आपको कहा जा रहा है आप face करने सीखो अपने fears को okay major spiritual changes are unfolding this is your chance to source so guys आपका यह chance है सोर करने का हूँ चाही चूने का okay आपके लिए major spiritual changes आते हुए दिख रहे हैं okay guys seranosis life force expressed your driving passion sensual and sexual powers increase so of course guys आप यह जो भी person है यह बहुत सारा आपके लिए passionate है express कर रहेंगे आपके सामने अपना passion okay and बहुत सारा sensual feelings and powers increase होते हुए दिख रहे हैं इनकी okay and आपकी भी so mariam है यहाँ पे secrets wisdom यहाँ पे दिख रहे है मुझे आपे आपको कहा जाए चूज करिये forgive करना हर किसी को अगर आपको heal करना है in order to heal okay see the light in all remember that love has no boundaries याद रखिये प्यार की कोई भी सीमा नहीं होते है प्यार की कोई भी boundaries नहीं होते है okay so of course रोशनी ढूंडिये हर किसी में हर किसी में कोई ना कोई पैशन ढूंडिये कि इस person के अंदर कुछ ना कुछ है okay so यहाँ परसन आपके twin flame भी हो सकते है because यहाँ पर दो energies आई है यहाँ पर काली मा भी आई है so of course 11 number भी मुझे दिखा है so आपके लिए आपके twin flame भी हो सकते हैं जो आपकी life में आएंगे okay आपके destined partner है जो okay जो आपके true love है lady posture है यहाँ पर divine order आपके लिए मिलता हुआ दिख रहे हैं आपको divine order है यह universe की तरफ से do what you feel is right so guys वही करिए जो आपको लगता है सही है आपके लिए और सभी के लिए भी an important lesson is unfolding आपके लिए बहुत जरूरी lessons unfold होते हुए दिख रहे हैं बहुत important कोई information आपके सामने आ सकती है okay कुछ आपको lessons मिलने हैं वो आपके सामने आ सकते हैं okay so bottom of the deck isis goddesses है so magic manifesting आपके लिए message है your dreams visions and goals are becoming reality stay focused so आपको बोला जा रहे है focussed रहिए okay आपके जो dreams है वो reality में convert होते हुए दिख रहे है stay focused okay so of course क्राइब आपके लिए कहां जाए manifest करो के अगर आपको चाहिए कुछ तो manifest करो काली मा का भी यही message था but आपके life में ने कुछ ना कुछ important lesson आते हुए दिख रहे हैं spiritual lesson हो सकते हैं यह okay आपको कुछन को sacrifice करने पर सकते हैं long distance relationship है मैं आपको बता दो किमनिकेट बहुत अच्छे से करोगे soulmate या 20 frame रहने वाले हैं यह person आपके यहां से देख लेते हैं आपके लिए क्या advice है आपके लिए क्या जानने की जरूरत है आपको इस person के बारे में your hard work is being off मुझे असा लग रहे है यह person बहुत जारा hard working भी हो सकते हैं कुछ लोग बहुत hard working है मतलब बहुत थकते नहीं है कुछ भी काम करते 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 ही रहते हैं काम new moon in Capricorn आपके लिए important हो सकता है guys okay so don't let pride get in your way so pride मत लेकर आईए अपने अदर घमंड लेकर नमत आईए आपके लिए message है हर किसी से प्याल से नमलता से बात करिए आपके लिए message okay so of course your dreams needs practical plan so आपके जो सपने हैं उनको practical plan की जुरत है ने जो भी person है अपने practical plans के उपर ही work कर रहे हैं आपको भी प्राइज करेंगे कि आप यह करो है pride में नहीं आना है government में नहीं आना यह person ऐसे ही हर किसी को सिखाते ही है learn करवाते ही lessons and also आपके यह person बहुत hard work के पर focus करते हैं hard work करना इनको पसंद है take time to breathe out so आपके लिए message है time निकाली अपने लिए breathe out करने के लिए अपने लिए time निकालना आपके लिए भी जुरूरी है ऐसा नहीं कि हर time एक ही person से बात ही करते रहो के अपने लिए भी time निकालो okay have faith in your dreams अगर आपका faith है dreams में आपके यह dream है आपको अपने परसन से मलना है आपको अपने distant partner से मलना है आपको अपने true love से मलना है तो वह आपका होता हुआ दिख रहा है काम okay so आपके लिए guys Capricorn, Leo okay important होते हैं sign Taurus okay Taurus Leo and Capricorn तीनों ही major arcana के जो signs होते हैं वो है and Aries it's time to take action यह time है guys आपके लिए action लेने का okay action लीजिए आपकी तरफ से आपके लिए ही message है आपको action लेना पड़ेगा guys अगर आपको इस person की तरफ जाना है आपको खुछ steps उठाने पड़ेगा अगर आपको इस person की तरफ जाना है इसकी life में जाना है so guys अगर आपको reading पसंद आई हो तो like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना अभी के लिए इतने guys सर्मादेव, राधी, राधे, God bless to all of you and अगर आप join करना चाहते हो तो कर सकते हो चाहते हो अगर आपको personal reading book करना है तो आप मुझे देम कर देना instagram पे link description में है, time stamps के just उपर कल ही हमारे subscriber थे, मुझे उनका name थोड़ा सा difficult है, I think M से था, ठीक है मनराम, रंजन, I think यह ऐसे ही था उनका name, तो उनने कल रेडिंग ले ठीक है, 3-4 questions के लिए, उनके लिए important questions थे बहुत अच्छी उनको लगे रेडिंग, अकर आपको भी लेनी हो तो आप ले सकते हो, guys अभी के लिए इतना ही, बाई, हरह महादेव